चली तो आज हम लोग देखेंगे वाबु एक नया चेप्टर जिसको हम लोग शुरू करना आज से चाहेंगे जिसका कुछ वेसिक वात आज हम लोग देख लेंगे तो आज हम लोग एक नया चेप्टर औरगेनिक का 12 औरगेनिक का 2nd चेप्टर अलकोहल फिनॉल एंड इथर क खतम किये हैं उसमें सारे टॉपिक आपको हम पूरा किलियर करवा दिये हैं एक छोटा सा टॉपिक आपको 15-20 minute का class है डिडिटी और बीये स्के बारे में तो उसके बारे में भी हम आपको class दे देंगे बता देंगे तो आज हम लोग class सुरू करेंगे alcohol phenol and ether का उससे पहले एक छोटा सा information आप लोग के लिए आप किसी भी state board से हैं आप हर state board में objective question का महत्म जादा है objective question पर आपको ध्यान देना है तो ऐसे इस्थिती में अगर आप 10th से लेकर 12th तक है student है तो आपको focus करना होगा objective question पर और objective को याद करना होगा तो objective को याद करेंगे अगर किताब से अगर copy से तो हमको ज़्यादा भार परेगा लेकिन अगर हम किसी से discussion करते हैं तो साइद वो जल्दी से याद हो जाता है या उसे चीज़ को अगर हम Qs खेले तो वो जल्दी याद हो जाता है तो इसके लिए एक छोटा सा information है कि अगर आप 10th से 12th तक हैं आपको किसी भी board का exam देना है और आप Qs खेलना चाहते और हिंदी मिडियम से अभी सुविदा सिर्फ हिंदी मिडियम वालों के लिए है Qs वाला system फिर बाद में कभी English मिडियम वाला का भी होगा तो information जाएगा तो आपको क्या करना है सबसे पहले Qs अगर आप खिलना चाहते है अगर सबसे पहले आप एक टेलिगराम एप है उसे from play store से download कर लिजे इंस्टॉल कर लिजे अपने mobile में अबने mobile में इंस्टॉल करने के बाद जिस तरह से अब WhatsApp का verification करते अपने नंबर से उसी तरह से इस में भी आपके नंबर से verification करवाना होगा, आपको एक से दो मिनट में verification हो जाएगा, इसके बाद जब आपका box खुल जाएगा, आपका chat box खुल जाएगा, तो उसमें आपको एक उपर search box का रहेगा, sign, उस search box में आपको type करना है, my praveen chemistry, my praveen chemistry, my praveen chemistry, my praveen chemistry, यह आपको type करना है, search करना है, आप जैसे ही search किजेगा, तो आपको my praveen chemistry का एक channel दिखेगा, उस channel को आप subscribe कर लिजिए, या आपको join या subscribe का नीचे button दिखेगा, उस button पे click किजेगा, तो आप इस channel से जुड जाएगे, और इस जुडने के बाद इसमें जितना भी details पहले में द जाएगा, इसके बाद बहुत अच्छा इसमें information एक और है, कि daily आपका huge होता है, उस huge का समय आपको बता दिया जाता है, और यह huge वैसे समय में होता है, जिस समय में आप लोग छुटी में हैं, या आप लोग से voting लेकर ही huge किया जाता है, और huge का समय लगभग, रात के साड़ से 11 होता है, ठीक है, अभी ततकाल में हम लोग छुटी में हैं, lockdown में हैं, तो हम लोग को हर समय छुटी ही दिख रहा है, तो अभी हम इस समय में huge कर रहे हैं, जो daily huge हो रहे हैं, तो अगर आप भी huge में भाग लेना चाहते हैं, तो आप जल्दी से इस telegram channel को download किजिए, इसमें माई परविन कमेश्टी huge को सर्च कीजिए, और उससे join हो जाएए, और जल्दी से huge में आप लोग join हो जाएए, और huge कीजिए, ठीक है, और आपको बहुत मजाएगा, बहुत मजाएगा, बहुत मजाएगा, इतना मजाएगा कि आपको जो question याद नहीं होते थे, वो question यहां असानी से याद हो जाएगे, और असानी से आप objective question को cover कर पाईएगा, subjective हम लोग class में कर लेंगे, objective हम लोग क्यूज के सहरे कर लेंगे, और हम लोग का online test भी होता है, उस test में भी अगर आप भाग लेना चाहते हैं, आप उस channel से जुड़ी उसके बाद आपको वहां पे सारा information दे दिया जाएगा, या आप description box से जो WhatsApp नमबर इस पे मिलेगा, उस WhatsApp नमबर पे आप मेरे से contact कर सकते हैं, अगर आप किसी चीज का detail पूछना चाहते हैं, तो चलो यह छोटा सा information, उन सभी students के लिए जो पढ़ना चाहते हैं, मेहनत करना चाहते हैं, सभी के लिए बहुत ही important ह तो चलिए अब हम लोग क्लास शुरू करते हैं, तो आज का क्लास हम लोग का होने वला है, alcohol, phenol and ether का, जो काफी important chapter है, और organic का इसे दुसरा chapter है, देखते हैं हम लोग, alcohol, phenol and ether, alcohol, phenol and ether, ऐसे अगर वेसी कली, इसको हम syllabus के अधार पर देखें बाबो, तो हमें बोट अक्जाम में लगवग 4 marks के पूछे जाते हैं, ठीक है, इन लगवग होता है, ऐसा नहीं है कि 4 marks दिया गया है, तो 4 marks ही रहेगा, इसका एक अधार है, उपर निचे भी हो सकता है, इसको उससे आपको कोई ध्यान नहीं देना है, लेकिन पढ़ना है, मेहनत करना है, हमको पूरे syllabus को पढ़ना ऐसा नहीं है, कि 4 number है, तो 4 दिन का class है, 2 number है, तो 2 दिन का class है, 6 number है, तो 6 दिन का class है, ऐसा नहीं है, syllabus के अधार भी आपको जितना चीज पढ़ना, पढ़ना तो पूर लू आए Ekकोहल दूसरा फिनोल और त्यसरा इत्था इसमें हमको सबसे पहला टॉपिक क्यावाव इलकोहल इसके बाद हम लोग देखेंगे इत्थर तो चलो सबेथिकinas सुरू करते है अलकोहल तो आज का क्लास हम लोगावावव से शुरू करने जा रहे हैं तो आज का टापिक भी हमारा है बावो अलकोहल अलकोहल अब हमको क्या बनाना है अलकोहल बनाना है तो अलकोहल बनाने के लिए हमको क्या करना होगा सबसे पहले आपको जानना है किसका क्रियात्मक संकेत क्या है अलकोहल का क्रियात्मक संकेत क्या है बावो alcohol कैसे बनेगा तो आपको पता है कि कोई भी काम अकेला नहीं होता है जब तक वो किसी ने किसी saturated hydrocarbon के साथ उसके किर्यात्मक समू नहीं जूड़ते हैं उसका कोई मतलब नहीं होता है यानि किसी ने किसी hydrocarbon के साथ saturated ही नहीं किसी ने किसी hydrocarbon के साथ किसी ना किसी functional group को जोड़ना होता है तब जाकर उसका property निकल कर उसके जैसा होता है तो यहाँ पर आपको दीख रहा है क्या बाबो alcohol alcohol का क्रियातमक सिंबल क्या है OH और इसको हमको क्या बनाना alcohol के रूप में बनाना है तो हमको देखना होगा सबसे पहले कि alcohol आखिर बनता है कैसे alcohol आखिर होता है कैसे इसका formula किसा होता है इसका structure कैसा होता है तो सबसे पहले आपको एक बात बता देना चाहते है alcohol को अगर हम लोग बनाना चाहें तो समाने रुप से generally हम लोग क्या देखेंगे कि जब हम लोग Elkene से आपको पिछले क्लास में भी बताये थे कि अगर हमको Hello Elkene बनाना होता है तो Hello मतलब हेलोजन और Elkene यानि Elkene के साथ हेलोजन को ज़ोडना होता है तब जाकर Hello Elkene बनता है तो उसी तरह से आज हमको Elkohal दिलता है यानि alcohol का symbol क्या है बाबो OH जिसे हम लोग क्या काते है hydroxy काते हैं तो जब यहाँ से एक hydrogen हटेगा और hydroxy समुझ उड़ेगा तब जाकेट क्या बनेगा बाबो alcohol बनेगा क्या बनेगा alcohol अगर हम लोग formula की बात करें तो alcan का formula क्या होता है बाबो RH या इसको हम लोग पहले ऐसे भी denote कर सकते हैं alcan का formula CNH2N plus 2 यहाँ से क्या करना है बाबो एक hydrogen को हटाना होगा और उसके अस्थान फे hydroxy समुझ को जोड़ना होगा तो देखो तो यहाँ से एक hydrogen टूटेगा क्योंकि यहाँ से hydrogen की संख्या है तो पहले तो यहाँ से घटेगा तो क्या हो जाएगा CNH2N plus 2 और बाबो 2 एक hydrogen को हटाना है यानि माइनस कितना करना होगा और इसके साथ क्या है बाबो OH हमको इस तरह से करना होगा इस तरह से दिखाना होगा अगर हम इसका कलकुलेशन करें तो क्या हो जाएगा CNH2N plus minus 2 plus में है साइन प्लस का होगा दो में से एक जाएगा एक साथ में क्या है बाबो OH तो ए जो हमें मिल रहा है ए फर्मूला आखिर किसका मिल रहा है ए फर्मूला हमको alcohol का मिल रहे है क्योंकि हमको पता है केलकेन से एक hydrogen हटते हैं, hydroxy समुच उडते हैं, तब जाकर alcohol बनते हैं, सेम प्रेक्रिया यहां भी हो रहा है, तो यह जो आपको formula दीख रहा है, यह formula किसका निकल रहा है, alcohol का निकल रहा है, अब हम इसको एक और तरह से denote कर सकते हैं, इस alcan को हम इस तरह से denote कर सकते हैं, cnh2n plus 1 plus h कर सकते हैं, यह भी तो हमारा hydrogen की संख्याय प्लस 1 h जूड जाएगा, तो फिर से हमको एक और एक दो यानि इसके जैसा हो जाएगा, अब एक बात बता तो, इसको हम लोग क्या कहते हैं, अलकाइल कहते हैं, कभी पढ़े थे, cnh2n plus 1 को हम लोग क्या करते हैं, अलकाइल कहते हैं, और अलकाइल को हम लोग sort में किस से denote करते हैं, वाबो, r से denote करते हैं, यानि अलकाइल को हम लोग r से denote करते हैं, और इसके साथ अगर एक hydrogen जूड जूड जाता है, तो अलकेन में ब बनाना है तो यहां से एक hydrogen को हटाना है इसके साथ OH को जुड़ना है तो बाबू जब यहां से hydrogen हट जाएगा यह hydrogen टूट जाएगा और इसके जगह पर क्या जूड़ जाएगा OH तो ए जो आपको formula देख रहा है यह formula किसका मिल रहा है alcohol का मिल रहा है alcohol जैब कि आप देख सकते हैं कि यहां से यहां CNH2N plus 1 है जिसको हम लोग alkyl कहते हैं और इस alkyl को हम लोग R से denote करते हैं और यह R के साथ क्या है OH तो यहां पर भी हमारा क्या बनेगा वह आर ओ एच तो अब जेनरली रोप से देख सकते हैं कि अलकोहल कि इस तरह से बनता है जब हम लोग general काम कर रहे हैं तो उस condition में हमको एक को हटाना है और उसके बदले एक hydroxy sum को जोड़ना है तब जाकर क्या बनेंगे अलकोहल बनेंगे तो चलो अब अलकोहल के detail में काम करते हैं इसके थोड़ा सा हम लोग common name को देख लेते हैं कुछ IUPAC name को देख लेते हैं कुछ हम बब कितने types के मिलेंगे तो चलो बाबु सबसे पहले हम लोग यहां पे काम जब शुरू कर लिए है तो आप लोग इसे note कर लो अगर note करना चाहें तो note कर लीजी चली तो अब हम लोग यहां पर देखेंगे अलकोहल के वारे में तोलकोहल का सबसे पहला चीज है बाबु GM AP जो अभी निकल कर सामने आ गया GMAP क्या है General Molecular Formula इसका Formula क्या है इसका Formula ROH जहां R equal to क्या है वावो CNH 2N plus 1 जिसे हम लोग क्या कहते है Alkyl कहते है ठीक है यहाँ पर N क्या है वावो तो N equal to number of carbonate यानि N क्या है carbon परमानू की संख्या है जहां N का value क्या होना चाहिए greater than equal to 1 यानि N का value कम से कम एक होना चाहिए एक से ज़्यादा होना चाहिए एक से कम होना नहीं चाहिए अब हमारे दूसरा काम यहाँ पर है structure formula क्या होगा तो इसका structural formula होगा बाबू OH इदर कुछ भी जुड़ा रहे R जुड़ा रहे कुछ भी जुड़ा रहे या OH ठीक है ध्यान से समझेगा अगर हम इसका structural formula देखे यानि सनरचना सूत्र देखे तो इसका सनरचना सूत्र इदर कोई भी रहेगा उसके साथ OH जुड़ा होगा या O single bond H इस तरह से जुड़ा होगा अगर तिसरा काम देखे बाबू common name तो इसका common name क्या होगा इसका common name क्या होगा चलो इसको थोड़ा सा यहाँ पर ही short में लिख देते हैं आप लोग structural formula समझ रहाँगे इससे फ्लिख देते हैं क्या हो जाएगा OH या OH तिसरा है बाबू common name तो common name यहाँ पर क्या हो जाएगा तो common name formula क्या अधार पर अगर हमसक इसकेным आयूपेसि एक के बारे में बाद करें तो जब हमम लोग आयूपेसी काम करते हैं तो इस लीकीलसे इस निकाल लेते हैं तो में तो ये आ लए केर्ध में क्याम करता है तो जब सिंगल होता है तुस हईड्रोकार्बन को हम लोग अलकेन ग्रूप कहते हैं अलकेन-A-L-K-A-N-E अब हमको इस आयूपेसी निम किसका लिखना है अलकोहल का लिखना है यानि इसका लिखना है तो यहाँ पर अलकोहल भी साथ में जुड़ा है अल्कोहल भी हमको जोड़ना होगा अल्कोहल का आयूपेसी सेंबल OL होता है तो OL जोडने के लिए हमको यहां से E को हटाना होगा और उसके अस्थान पे हमको OL को जोड़ना होगा तो जब हम इसे जोड़ देंगे बाबू तो क्या बन जाएगा? अल्के नॉल यानि यहां पर हमको अल्कोहल का आयूपेसी निम क्या मिलेगा? अल्के नॉल मिलेगा जैसे में छोटा सा एक्जामपल हम इस पे अभी डिटेल में काम नहीं करने वाले छोटा सा एक्जामपल देखने वाले हैं कि अगर हमको N इकोल टू 1 मिल जाए और यहां पर हमको काम करने के लिए दे दिया जाए तो किस तरह से काम होगा? तो सबसे पहले फर्मूला, तो फर्मूला क्या है? R है, तो R के जगा पर C, N, N के जगा पर कितना है? 1, H, 2 into 1, प्लस 1, यहां से ले रहे हैं, N का भैलू यहां से पूट कर रहे हैं, यहां से हमको कोई मतलब नहीं है, तो यहां पर क्या बन जाए बाबू, कारवन 1, और साथ में क्या हमको जोड़ना है? O, H, साथ में हम जोड़ दियें, O, H, तो C, 2, C, 1, H, 2, प्लस 1, साथ में, O, H, C, 1, 1 रहे तो लिखने की कोई जरूरत नहीं है, 2 और 1, 3, साथ में क्या है बाबू, O, H, हमारा फर्मूला 1 के तयार हो गया, अब हमको अगर स्ट्रक्चर बनाना है, तो हमने क्या बताया था? बांट, इधर कुछ भी रहे उससे मतलब नहीं है, इधर हमको जो है उसको जोड़ देंगे, O, H, या O, सिंगल बांड, H, और इधर जो बच्रा उसको हम लोग लिख देंगे, तो इस तरह से हम लोगा अब अगर हम इसका भी अश्ट्रक्चर बनाना चाहते हैं, तो कारवन एक, हाइड्रोजन थी, तो ए हमारा बनगे बाबो, अस्ट्रक्चरल फर्मूला, अब अगर हम इसका नाम लिखना चाहते हैं, तो सबसे पहले देख लो इसका कॉमनिम क्या होगा, तो कॉमनिम आपको यहाँ पर बताया है बाबो, R के लिए अलकाई, तो यहाँ पर को हल, अगर हम लोग आईउपेसी की बात करें, तो देखो बार बार हम आईउपेसी को नहीं लिखते रहेंगे, हम सौट में अस्टार से डिनोट करेंगे, तो समझ जाएगे कि जहाँ पर अस्टार है, समझ जाएगे क्या है, आईउपेसी है, तो यहाँ पर आईउपेसी लगाते हैं, यहां से E को हटा देना है, OH है, तो OH का IUPAC सेंबल क्या होता, OL होता है, तो देखो यहां पर E के हटा के क्या जोड़ देना है, तो क्या हो जागा अबो, L के नॉल, तो इसका नाम क्या हो जागा, मिथे नॉच, तो इस तरह से हम लोग alcohol में काम कर सकते हैं, एक और example छोटा से हाँ पर देख लिजिए, कि अगर हम लोग N इक्वाल टू ले ले, N इक्वाल टू, तो फर्मूला हमारे क्या बनेगा बाबो, C2, H2, इन्टू 2, प्लस 1, और साथ में बाबो, O, H, हमने इस फर्मूला पर काम किया है, जो फर्मूला दिख रहा है, N के जगा पर 2 रखे, जहां-जहां N है, वहां-वहां 2, N 2, N 2, तो दो दूना 4, प्लस 1, तो यहां पर हमारा फर्मूला क्या बन जाएगा, C2, H4, प्लस 1, O, H, तो इसका फर्मूला हो जाएगा, C2, H5, O, H, अगर हम इसका स्ट्रक्चर फर्मूला बनाएं, कारवन 2 है, बाबो, साथ में, क्या है, लॉह यहां पर हइड्रोजन यहां पर तोचक्शत का उज षिल यहां गलाए तो इस्का चारवी लिए इत होता है कि सब्हें को कर algumas और जोड़ेंगे और नाम क्या हो जाएगा इत नॉट तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि हाँ इसका कॉंशन न हॹर हम कर रहे हैं ज़ल देख लेटे हैं है कि इस alcohol के type कितने हैं इस alcohol के type देख लिए यानि types of alcohol तो आप सभी जानते हो और यह बात हमने पहले भी बताया है तो types of alcohol इस सभी बात पर ध्यान देना है अच्छे से काम करना है types of alcohol देखेंगे alcohol कितने तरह के होते हैं कितने प्रकार के होते हैं तो alcohol आपको तीन तरह क्या मिलेंगे कौन कौन बाबो तो primary alcohol primary alcohol second मिलेगा secondary alcohol secondary alcohol और ठर्ट मिलेगा बाबो टर्स्यारी अलकोहल है अगर हम लोग तीनों की बात करें तो इसको हम लोग कहते हैं प्राथ्मिक alcohol प्राथ्मिक अलकोहल देखें कहीं कहीं अलकोहल भी लिखा मिलेगा तो घबड़ाना नहीं है कहीं कहीं आपको अलकोहल भी मिलेगा तो कुछ tension लेने वाली बात नहींиваем secondary को कहेंग बाबो द्युत्याक अलकोहल ए है द्युत्याक अलकोहल और टर्स्यारी को हम लोग कहेंगे बाबो त्रितियक अलकोहल अगर हम लोग सौट में देखें तो यहाँ पर आपको जो प्राइमरी अलकोहल देख रहा है इसको हम लोग 1 डिगरी अलकोहल की रूप में देखते हैं यह जो सेकेंडरी मिल रहा है इसको हम लोग 3 degree alcohol के रूप में देखते हैं अब यहाँ पर हमारा 1 degree 2 degree और 3 degree alcohol क्या है इसको थोड़ा सा देख लेते हैं तो 1 degree alcohol क्या है बाबू तो वैसा alcohol जो 1 degree carbon से जुड़ा हो ठीक है 1 degree carbon से जुड़ा हो जैसे मैं माल लेते हैं हमारे पास कुछ ऐसा structure है तो इसमें आप जो alcohol दिख रहा है यह alcohol किस carbon से जुड़ा इस carbon से तो कहता है 1 degree alcohol जो 1 degree carbon से attach हो ठीक है 1 degree carbon से attach नो 2 degree alcohol 2 degree carbon से attach हो 3 degree alcohol 3 degree alcohol 3 degree carbon से attach हो और यह बात तो आप लोग समझते ही है कि 1 degree क्या है 2 degree क्या है और 3 degree क्या है तो 1 degree alcohol वो alcohol होंगे जो 1 degree carbon से जुड़ा होगा तो ये carbon 1 degree है तो ये alcohol भी कितना degree का हो जाएगा 1 degree का हो जाएगा यानि इस alcohol को हम लोग कहेंगे प्राथमिक alcohol या primary alcohol Second example अगर हम लोग देखें तो वैसा alcohol जो 2 degree carbon से जुड़ा हो जैसे में carbon, carbon, carbon अब इसमें कौन सा carbon 2 degree का है तो ये बीच वाला carbon 2 degree का है तो अगर इस carbon के साथ alcohol जुड़ जाता है तो इसे हम लोग कहेंगे 2 degree alcohol अब यहाँ पर जो बच जा रहा है उसको hydrogen पूरा करेगा hydrogen इसके साथ होता है तो ये जो alcohol आपको दीख रहा है ना बाबो ये alcohol का हलाएगा 2 degree alcohol ठीक है अब अगर हम लोग 3 degree alcohol की बात करें तो वैसा alcohol जो 3 degree carbon से जुड़ा हो वैसा alcohol जो 3 degree carbon से जुड़ा हो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 3 degree carbon का हमसा है ये बला है ना इसके साथ जो जुड़ जाएगा alcohol ये alcohol कितने degree का हो जागा आप यहाँ पर समझ रहे होंगे कि 1 degree क्या है, 2 degree क्या है और 3 degree क्या है अब अगर हम यहाँ पर ठोड़ा सा और ध्यान से देखे तो 1 degree alcohol आखिर हमको दीखेगा कैसा तो आप यह एच 2 CH2OH इधर किसी के साथ जुड़ा होगा तो यह 1 degree carbon हो जाएगा तो 1 degree carbon से जुड़ने वाला अलकोहल 1 degree अलकोहल हो जाएगा यहाँ पर आपको कैसा दिखेगा बाबू तो carbon 2 un-carbon से जुड़ा होगा तब इस carbon से जुड़ने वाला जो अलकोहल होगा यानि ए 2 degree का होगा ए 1 degree का अब यहाँ पर आपको एक बात देखर समझ में आएगा कि अगर CH2 से जुड़ा है यानि OHCH2 से जुड़ा है तो 1 degree का होगा अगर CH से जुड़ा है तो वो 3 degree का होगा और अगर वो सिर्फ और सिर्फ carbon से जुड़ा है किस से जुड़ा है सिर्फ और सिर्फ एक कारवन से जुड़ा है तो वोज अलकोहल होगा 3 डिगरी अलकोहल होगा तो बस यही बात आपको समझे ना था 1 डिगरी अलकोहल कौन होगा 2 डिगरी अलकोहल कौन होगा 3 डिगरी अलकोहल कौन होगा फिर हम इस पर फर सूर lleg देख लेतें की किस तरह से हम लोग पहांचानेंगे की कौन सा one degree का alcohol है और उच्वार यहां पर तीन चार कोश्चन आपके लिए लिखते हैं और आप हमको जड़ा बताओ कि कौन सा अलक्वाल ठीक है अभी बताना है जैसे मैं हमारे पास कुछ कोश्चन आ रहे हैं CH3 CH2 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 CH3 दूसरा कोश्चन CH2 CH2 OH OHCH3 ठीक है तिसरा कोश्चन है OHCH2 CH2 CH2 OHCH3 CH3 इसके बाद कुछ और कोश्चन इधर भी दिखा दते हैं जैसे मैं आपको यहाँ पर बताना है बादर लाइन एस्ट्रक्चर के रूप में आपको मिल जाएगा तो आपको पहचान के बताना है कि कौन साल कोहल है और एक और कोश्चन हमारे पास अब यहाँ पर आपको ध्यान से देखना है और बताना है कि कौन से अलकोहल कितने डिगरी के हैं चलिए एक बार देख लिजिए आप अनसर कीरियेट कर लिजे कर लिएं अनसर कीरेट हो गया आप लोग के पास हम पूछैं या हम बनाए चलिए तो पहला कोशंचन के आपको उलकोहल को सिर्फ देखना तो एक ऑलकोहल कौन से sing कारवन चूड they can do too अगर हम लोग इस कारवन के बारे में के वाबो 13 करवंस से जुड़ा है और कारवन सिर्फ एक ही कारवन से जूड़ा है यानि एक कितना ूत अर्प समझ में आ रहा है समझ में आ रहा है समझ में आ रहा है तो यह सो नौ कामेंट जरूर कीजिए और आपके मेहनत साथ रहेगा तो ही हम लोग अच्छे से काम कर पाएंगे